अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले आप वीधी तुम अब अपनी आखे खोल सकती हो यह क्या हो गया? यह… यह मेरे जेरा नही है यह… यह क्या हो गया? सिर्फ्ट्रव आप हो गया हो यह… यह क्या क्या है? यह यह मेरे जेरा नहीं है बताये ना! बॉलिये! बॉलिये! यह बॉल क्यों अभी तुम नहीं है? बताये! यह मेरा जेरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, यह मेरा जेरा, यह मैं नहीं हूँ, यह मैं नहीं हूँ, नहीं हूँ, नहीं हूँ, यह मैं नहीं हूँ, यह मैं नहीं हूँ, यह मैं नहीं हूँ, जुनियर, रिम जीम, मेरी बच्ची, मुझे मेरे बच्चों के पास जाना है, मेर बच्चे मैं आ रही हूं बच्चे मैं आपट रही हूं बच्च पकड़ो यह लो पकड़ो दवाई लो लो खाओ दवाई क्या हो जाता है तुबह बच्च? ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या कर बैठोगी तुम्हेरा बीपी बहुत है चुका है तुम आराम कर लो और फिर तयार होकर रिच्ची आ जाना बच्ची आराम कर दो कि अधिए मुझे मेरे बच्चों के बाख जाना और आपवान है मुझे क्यों रोक रही है काम डाउन विदी सब ठीक है तुम अभी होस्पिटल में हो लिसन टुमी क्यारफुली लिसन विदी मैं ऑफिसर संजीवनी हूँ और तुमारा केस मैं ही हैंडल कर रही हूँ ज्यान से सुनो पास साल मैंने बहुत बड़ा कॉम प्लास्ट हुआ था और उसमें तुमारा चहरा पूरी तरह से जल चुका था तुमारे परिवार के साथ-साथ मैंने भी उम्मीद खो दी थी कि कभी तुम वापस जिन्दा आपाऊगी पास साल से तुम कोमा में थी सबने उम्मीद छोड़ दी आज तुम जिन्दा हो तो इनी की वजह से यह डॉक्तर और इनकी टीम की मेहनत का नतीजा है तुम विधी तोमर हो एकसेट यॉरसेल्फ यॉर विधी तुमर थैंक यॉ जुजु भाया एक बार आपने मुझे फिर से बचा लिया वो सब तो ठीक है लेकिन तुम चिलाई क्यों इससे लिए अरे क्या तुमारे आद में तो खून पे रहे बेठो या प्रून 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 इससे लिए अवच हो प्रून कि अगर मां होती तो तुम्हें ये सब काम करने नहीं जेती तुम्हें क्या जरूर थी सुई से खिलने की लो हो गई तुम्हारे पट्टी अब एक चेस ओर अपना हाथ करो आगे विदी ये मौली पांस साल पहले बड़ी उम्मीद से मैंने खरी दी ये सोच कर कि जब तुम सिंदा वापस लोटोगी तब मैं तुम्हें ये बांधोंगी और आज भी ये मौका मिल गया कि इश्वर पे बरोसा रखो सब ठीक हो जाएगा अब ये मौली तुमारी रक्षा करेगी लेकिन तुम बापा के कमरों में गई क्यों थी? हुम जानते हो ना उन्हें तुम्हारा वाज आना पसंद नहीं है लेकिन भाईया पापा लोग तो बहुत अच्छी होते हैं तो फर हमारे पापा ऐसे क्यों है? तुम्हें नया चेहरा मिला है नई जिंदगी मिली है एक्सेप्ट करो उसे इस सब क्या है? मुझे यकीन क्यों नहीं हो रहा? मैं पांट साल से यही थी मेरे नचच्चों पर क्या गुजर रहीए होगी? मैरे बच्चे कहा हैं, बताये ना? विदी, शांथ हो जाओ! मुझे मेरे परिवार के पास जाना है, मुझे मेरे घर जाना है मेरे बच्ची सिफ पांट साल के यह देखी उसे मेरी जरूरत है, उसे, उसे उसकी मा की जरूरत है, मुझे मेरे बच्चों के पास जाना है, मुझे मेरे बच्चों बीदी, sit down! आप मुझे शांत होने क्लिए क्यों बोल रही है? Sit down! Sit down, बीदी! तुम्हें तुम्हारे सारे सवालों के जवाब मैं दूगी. तुम्हारे दोनों बच्चे दिमजीम और जूनियर, बिल्कुल सही सलामत है. तुम यह सो मत सोचो, दिमजीम. तुम्हारी ममी भी मैं, तुम्हारा पापा मी मैं. ओके बहिया, अपने आखे बन करो. तुम्जीम, यह देखो, मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ. तुम्हारे बालों के लिए, कलरफूल रिबिन्स और क्लिप्स. मैं एक मिनिट में आया. भाईया, थुड़ा दीडे. सुरी, जिंजीम. तुम हमेशा बाल खुले क्यों रखती हो, सारा दिन मूपर आते रहते हैं. मुझे बाईया, मुझे बाल खुले रखना अच्छा लगता है. तुम्हारे चैरे पर बाल आएगे, तो तुम्हारे आखे चोटी हो जाएगी. बिल्कुल इस तरह. यह क्या होता है? कॉपी केट, तहीं हमेशा के लिए ऐसे आखे, छोटी हो गई तो, जब मा वापस आएगी, तो उन्हें कैसा देखोगी, तेरी मेडी दिखेगी वो तुम्हें. तेक, मुझे मा को देखना अच्छी से. अब मेरे बाल बना दो. लो, हो गया. अब तुम कितनी प्यारी लग दियो. जूजू भाया, मैं भी आपके लिए एक सप्राइज लाई हूँ. पहले आखे, क्लोज करो. जूजू भाया, चीटिंग नहीं. अब आज खोलो. मैरे आपके जूदे खीक कर दिये. तुम्हें ये सब कैसे आता है? मुझे नहीं पता. बस मुझे आता है. और मुझे सिलाई करने बहुत अच्छा लगता है. बिल्कुल मा जासे.